हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, 17 दिसंबर 2018 की Prelims Updater सीरीज में आपका स्वागत है। चलते हैं आज की हमारी न्यूज़ डिस्कशन की तरफ। तो देखते हैं आज का पहला आर्टिकल। आज का जो पहला आर्टिकल है वो है बेसिकली ऑक्सीटोसिन के बारे में। तो हम ऑक्सीटोसिन हार्मोन के बारे में जानते हैं, इसका क्या क्या यूजेज होते हैं वो हम देखते हैं, और इसको बैन वगैरह भी किया गया है उस चीज़ के बारे में भी कंटेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे। देखो कंटेक्स्ट तो बेसिकली अभी ये है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने बेसिकली जो ये ऑक्सीटोसिन हार्मोन है ना, इसका प्रोडक्शन वगैरह है उसको लिमिटेड कर दिया था। केवल इंडिया में एक ही गवर्नमेंट की PSU है जिसका नाम है Karnataka antibiotic and pharmaceutical limited. इसके द्वारा ही हमारे देश में ऑक्सीटोसिन हार्मोन का उत्पादन है वो भी अलाउ किया गया है। और बट अहम बात यह है कि दिल्ली हाई कोर्ट ने अभी ये कहा कि भैया आप ऑक्सीटोसिन हार्मोन के जो बैन, इसके ऊपर बैन लगाया गया आपने, उसको आप हटाइए क्योंकि इससे काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स का सामना दिक्कत है वो आ रही है। तो हम वो बेसिकली कंटेक्स्ट है। तो हमारे लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट है ऑक्सीटोसिन हार्मोन के यूजेज क्या क्या है और इसको बैन वगैरह किया गया है, इसका यूज क्या है वो हम सब देखेंगे यहाँ पे। सबसे पहला फैक्ट ये आता है कि भाई इसको बैन किया क्यों गया है। तो इसके लिए हम ये जानते हैं कि ऑक्सीटोसिन हार्मोन का यूज आखिर वो है क्या, इसके बाद हम इस चीज़ को डिस्कस करेंगे। देखो बेसिकली ऑक्सीटोसिन हार्मोन है उसको लव हार्मोन, कडल केमिकल या फिर मोरल मॉलिक्यूल और इसी के साथ ही ब्लिस हार्मोन के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इस हार्मोन, ये जो हार्मोन है इसकी हेल्प से हम एक्चुअली हमारा जो सिस्टम है उसमें हम खुशी को फील है वो करते हैं। ये बेसिकली जो हमारा बिहेवियर है इसको इफेक्ट है वो करता है। इसी के साथ ही जो फीमेल के अंदर रिप्रोडक्शन सिस्टम होता है, बायोलॉजिकल फंक्शन होते हैं, उनको बेसिकली या उनके रिप्रेजेंट करने में इसकी काफ़ी अहम भूमिका है वो होती है। अब हम अहम बात करें कि कैसे जनरेट होता है, तो देखो आपने नाम सुना होगा पिट्यूटरी ग्लैंड, जिसे हम पीयूष ग्रंथि कहते हैं, जो कि हमारे दिमाग में मटर के दाने की तरह की होती है। उसके द्वारा बेसिकली ऑक्सीटोसिन हार्मोन का निर्माण है वो किया जाता है। तो ये चीज़ हमें ध्यान में रखनी है कि ब्रेन का एक पार्ट होता है जिसका नाम है हाइपोथैलेमस। तो ब्रेन का जो हाइपोथैलेमस पार्ट है, इस पार्ट के अंदर पिट्यूटरी ग्लैंड होती है और उस ग्रंथि या उस ग्लैंड के द्वारा बेसिकली ऑक्सीटोसिन हार्मोन का निर्माण है वो किया जाता है, और जो कि ब्रेन का बेस होता है उसमें स्थित है वो होती है। अब ये जो ऑक्सीटोसिन हार्मोन है ना, ये एक तो हार्मोन का काम भी करता है, ये आप ध्यान रखनी है, और इसी के साथ ही ब्रेन का एक न्यूरोट्रांसमीटर भी होता है। मतलब हमारे तंत्रिका तंत्र को हमारे ब्रेन के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन देनी है तो वो बेसिकली ऑक्सीटोसिन हार्मोन के द्वारा ही दी जाती है। तो ये फैक्ट भी हमें ध्यान में रखनी है कि न्यूरोट्रांसमीटर का काम है वो भी करता है और हार्मोन है उसका भी काम ये करता है। इसी के साथ जैसा मैंने आपको बताया कि पिट्यूटरी जो ग्लैंड है उसकी हेल्प से इसका प्रोडक्शन है, इसका उत्पादन है वो होता है। और इसका काम क्या है, इसका मेनली दो काम है। एक तो फीमेल में रिप्रोडक्शन सिस्टम यानी कि जो चाइल्ड बर्थ है उस टाइम इसकी जरूरत होती है, इसी के साथ ही जो ब्रेस्ट फीडिंग होती है उसमें इसका यूज है वो किया जाता है।
तो अभी देखो क्या था, इसका डेयरी इंडस्ट्री में मिसयूज किया जा रहा था। जो एनिमल्स होते हैं गाय भैंस वगैरह, इनको बेसिकली ऑक्सीटोसिन हार्मोन के इंजेक्शन दिए जा रहे थे और इसकी हेल्प से उनमें दुग्ध निर्माण की जो क्षमता है उसको इम्प्रूव किया जा रहा था। तो वो कहीं ना कहीं काफ़ी गलत था और उससे कहीं ना कहीं काफ़ी सारी डिजीज़ हैं वो भी देखने को मिल रही थी। और इसीलिए डेयरी इंडस्ट्री में इसका काफ़ी बड़ी मात्रा में मिसयूज होने की वजह से गवर्नमेंट ने इसको बैन कर दिया कि काफ़ी रेयर केस में ही हम इसका यूज़ है वो कर सकते हैं, बाकी एनिमल वगैरह पे इसका यूज है वो ना किया जा सके। क्योंकि जो फार्मर्स वगैरह होते हैं, जो डेयरी फार्म होते हैं, वो दूध गाय भैंसों से दूध की प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए इसका यूज है वो करते हैं। इसी के साथ ही जो वेजिटेबल्स होती हैं इनकी साइज़ बढ़ाने के लिए, जैसे कि गाजर हो गई या फिर आप यहाँ एग प्लांट बात करें या फिर गोट्स हो गए, कुकम्बर हो गई, वाटरमेलन हो गए, पंपकिन हो गए, इन सब की साइज़ बढ़ाने में भी इसका यूज है वो किया जाता है। तो इसलिए गवर्नमेंट ने इनको बैन किया क्योंकि इनसे कहीं ना कहीं बीमारियाँ फैल रही थी। तो ये बेसिकली चीज़ हमें ध्यान में रखने की यूज कहाँ कहाँ पे होता है ऑक्सीटोसिन हार्मोन का, कैसे प्रोडक्शन वगैरह इसका होता है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो है फार्म लोन वेवियर। देखो अभी आपको पता है पिछले 2 सालों से जब भी गवर्नमेंट आ रही है कोई ना कोई गवर्नमेंट, वो किसानों के लोन माफ को लेके काफ़ी कुछ ना कुछ प्रयास कर रही होती है। तो उसी चीज़ को लेके अभी आरबीआई के जो पूर्व गवर्नर थे या बोल सकते हो कि फॉर्मर गवर्नर थे रघुराम राजन, उन्होंने कुछ स्टेटमेंट वगैरह दिया। तो देखो बेसिकली प्रीलिम्स में खैर क्वेश्चन बने या ना बने, बट मेंस के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, बट हमें थोड़ा पता होना चाहिए। तो उन्होंने रघुराम राजन ने ये कहा कि देखो अभी देखा जाए तो 2017 की जो आरबीआई की रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक लगभग हमारे देश में जो गवर्नमेंट है उसने 88,000 करोड़ रुपए का लोन माफ़ किया है किसानों का, जो कि बेसिकली 2017-18 के टाइम पे 7 स्टेट हैं जिन्होंने किसानों का लोन माफ़ किया, जिसमें कि उत्तर प्रदेश इंक्लूड है, महाराष्ट्र इंक्लूड है, राजस्थान इंक्लूड है। तो ये स्टेट बेसिकली इसके लिए आप रिस्पॉन्सिबल किए गए हैं। इसके साथ रघुराम राजन ने कहा कि जो 88,000 करोड़ रुपए का जो लोन माफ़ किया गया है इससे हमारे देश में 0.2% से परमानेंट महंगाई है वो भी बढ़ने वाली है और उसका असर भी हमें देखने को मिल रहा है। अब देखो हम अहम बात करें कि जो किसानों का लोन माफ़ किया जा रहा है, देखो इसके पॉजिटिव और नेगेटिव की बात करें तो नेगेटिव इम्पैक्ट काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि शॉर्ट टर्म सॉल्यूशन आप कर सकते हो लोन माफ से, बाकी लॉन्ग टर्म बेनिफिट किसानों के लिए इससे कुछ नहीं है। अगर एक बार फसल खराब हो गई तो आपने लोन माफ़ कर दिया, दोबारा फसल खराब हो गई तो लोन माफ़ कर दिया, इससे बेनिफिट सॉल्यूशन थोड़ी हुआ परमानेंट। इसका मतलब ये तो आपने एक श्रृंखला स्टार्ट कर दी, एक चैन स्टार्ट कर दी, तो उसका कहीं ना कहीं बहुत बड़ा नुकसान हमें हमारी इकोनॉमी में देखने को मिल सकता है। इसी के साथ ही हम बात करें कि जो फार्मर या एग्रीकल्चर सेक्टर है ये हमारे देश का जो नेशनल आउटपुट होता है उसमें लगभग 15% इसका कंट्रीब्यूशन रहता है। मतलब एग्रीकल्चर सेक्टर का हमारे देश का जो नेशनल आउटपुट है उसमें 15% योगदान है। इसी के साथ ही हमारे देश में जो एम्प्लॉयमेंट की बात करें तो वो लगभग 50% रोजगार है वो हमारे देश में कृषि क्षेत्र में है। तो ये चीज़ हमें ध्यान में रखनी है।
अब देखो हम इसके ड्रॉबैक की बात करें तो काफ़ी बड़े नुकसान है। देखो एक तो बहुत बड़ा नुकसान ये है कि लोन माफ बेसिकली उन्हीं किसानों का किया जाता है जो कि जिन्होंने बैंकों से लोन लिया है। अब आपको पता है बहुत सारे किसान ऐसे होते हैं जो कि खुद की ज़मीन पर खेती नहीं करते हैं, दूसरे लोगों की ज़मीन पर खेती करते हैं, तो उन लोगों का लोन थोड़ी माफ़ हुआ है। जिनकी ज़मीन है, जिन्होंने एक तरीके से जिन बैंकों से लोन लिया है उन्हीं का तो लोन माफ़ हुआ। अब आप दूसरा ये भी देख सकते हो कि कुछ किसान ऐसे हैं जिन्होंने कि गांव में जो साहूकार वगैरह होते हैं, महाजन वगैरह, बनिए वगैरह, उनसे लोन लिया हुआ होता है, तो उनका भी लोन माफ़ थोड़ी हुआ है। मतलब यहाँ पे बात यह है कि सभी किसानों का लोन माफ़ थोड़ी हो जाएगा। चुनिंदा जो किसान है या फिर जो बड़े फार्मर, बड़े किसान हो गए जिन्होंने कि काफ़ी बड़ी मात्रा में खेती की और बैंकों से लोन ले रखा है भारी मात्रा में, उनका तो लोन माफ़ हो जाएगा। बाकी जो छोटे और जो मार्जिनल फार्म है इनको बेनिफिट नहीं होगा। इसी के साथ ये एक पार्शियल रिलीफ है। क्यों पार्शियल रिलीफ का मतलब ये है, एक बार फसल खराब हो गई आपने लोन माफ कर दिया, दोबारा फसल खराब हो गई तो लोन माफ, इसका मतलब कोई परमानेंट सोल्यूशन थोड़ी किया आपने, तो इसलिए इसके परमानेंट सोल्यूशन हमें देखने को नहीं मिलेंगे। और बहुत बड़ी अमाउंट में आप देख सकते हो लगभग 88,000 करोड़ रुपए एक तरीके से आप ये कह सकते हो कि इन्वेस्ट नहीं हुए हैं ढंग से, क्योंकि इनका कोई भी बेनिफिट हमें नहीं मिलने वाला है और इससे हमारे देश में महंगाई बढ़ेगी उल्टी। इसी के साथ ही जो लोग एग्रीकल्चर सेक्टर में मजदूरी का काम करते हैं उनको क्या बेनिफिट हुआ, उनको तो कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला इस चीज़ का। तो ऑल ओवर बात क्या है कि जो लोन माफ़ करना है किसानों का, उससे किसानों को कोई परमानेंट सोल्यूशन नहीं मिलने वाला और जो किसान गरीब हैं वो गरीब ही रह रहे हैं और अमीर किसान इसका कुछ हद तक फ़ायदा उठा सकते हैं। तो मतलब ये परमानेंट सोल्यूशन नहीं है लोन माफ़ करना। उसके बारे में बेसिकली इस आर्टिकल में कुछ पॉइंट है वो आए हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल आया है वो है GSAT 7A। देखो अभी इसरो है उसने बेसिकली GSAT 7A satellite है वो लॉन्च किया है। तो ये चीज़ हमें लॉन्च करने जा रहे हैं अभी 19 तारीख को, मतलब कि 2 दिन बाद इस सैटेलाइट को लॉन्च हो किया जाएगा सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा, जो कि आंध्र प्रदेश में है। अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट एक तो यह है कि GSAT 7A satellite है वो किससे रिलेटेड है। देखो बेसिकली जो GSAT series है ना, ये मैं आपको बता दूं गवर्नमेंट की जो GSAT 7 series, GSAT 7 जो सीरीज है ये सीरीज गवर्नमेंट ने बेसिकली जो हमारे देश की इंडियन नेवी है उसके लिए लॉन्च है वो की थी। मतलब इंडियन नेवी को जो भी कम्युनिकेशन के लिए सैटेलाइट की जरूरत होती है उसके लिए GSAT 7 series start की गई थी। तो अभी उसका एक सैटेलाइट है वो लॉन्च किया जाना है 19 तारीख को प्रस्तावित है वो यहाँ पे किया गया है। तो ये चीज़ हमें ध्यान में रखनी है कि GSAT 7 जो सीरीज़ है वो गवर्नमेंट के द्वारा इंडियन नेवी के लिए चलाई गई है, ताकि इंडियन नेवी हुई और इंडियन जो एयरफोर्स है बेसिकली वो आपस में कम्युनिकेट वगैरह कर सकें, या फिर अपने जो airborne warning and control system है उसके में भी काफ़ी हेल्प उनको मिलेगी। क्योंकि देखो आपको पता है कि एयरफोर्स और नेवी है वो एक्चुअली सैटेलाइट कम्युनिकेशन की हेल्प से ही अपने लिंक है, अपने कॉन्टैक्ट है वो गवर्नमेंट से आप बोल सकते हो, या फिर जो हमारी ज़मीन है वहाँ पे कॉन्टैक्ट कर पाते हैं और उनको सिक्योर कम्युनिकेशन करना होता है, तो उसके लिए सैटेलाइट की उनको ज़रूरत पड़ती है। तो उनके लिए सेपरेट सैटेलाइट है जिसका नाम है GSAT 7 series, उसमें भी 7A satellite है वो लॉन्च किया जाता है। तो ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि GSAT 7A series है वो है किससे रिलेटेड।
और इसके लिए जो स्पेस यान या बोल सकते हो कि जो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल यूज किया जाएगा उसका नाम है GSLV F-11। तो यह ध्यान रखनी है कि जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है F-11, उसकी हेल्प से GSAT-7A satellite को लॉन्च है वो किया जाना है। तो ये एक कंटेक्स्ट हमारा बन जाता है यहाँ पे। अब देखो हम बात करें कि यहाँ पे GSLV F-11 के बारे में, तो यह फोर्थ जनरेशन का लॉन्च व्हीकल है। देखो यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूज हो सकते हो आप, फोर्थ जनरेशन का लॉन्च व्हीकल है और 3 स्टेज है इसमें, ये चीज़ हमें ध्यान में रखनी है। यूपीएससी एग्जाम में क्या दे देगी कि 3 स्टेज हैं, सॉरी 4 स्टेज हैं और इसमें 4 बेसिकली मतलब 4 स्टेज दे देगी यूपीएससी, उल्टा फिर घुमा सकती है कुछ भी हमें। एक तरीके से बोल सकते हैं कि थर्ड जनरेशन दे देगी, फिर यहाँ पर दे देगी कि 4 स्टेज है, ऐसा दे सकती है, फिर कुछ भी ऑप्शन हमें कंफ्यूज कर सकती है। तो हमें ध्यान में रखना है कि GSLV जो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है वो बेसिकली 4 तो उसके अंदर क्या है, जनरेशन है, मतलब फोर्थ तो जनरेशन हो गई है और तीसरी स्टेज का सैटेलाइट और 3 स्टेज उसमें सॉलिड लिक्विड सॉलिड। तो ये चीज़ भी हमें ध्यान में रखनी है। ये बेसिकली यहाँ पे कुछ फैक्टर वो बन जाते हैं कि यूपीएससी साइंस एंड टेक के नजरिए से भी यहाँ पे क्वेश्चन है वो पूछ लेती है। और जो GSAT-7A satellite है वो पहले यहाँ पे लॉन्च किया जाएगा जियो सिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट में और उसकी हेल्प से फिर इसको आगे मूव है वो किया जाएगा प्रॉपर इसकी जो लोकेशन है वहाँ पे। तो ये कंटेक्स्ट आया था, तो हमने इसके बारे में यहाँ पे डिस्कस किया। तो हमें ध्यान में रखना है कि GSAT-7A series के बारे में। नेक्स्ट जो आर्टिकल आया है वह है इको निवास संहिता 2018। तो हम जानते हैं कि इको निवास संहिता है क्या। देखो बेसिकली मिनिस्ट्री ऑफ पावर है उसके द्वारा इन संहिता 2018 वो स्टार्ट की गई है। तो इसके लिए थोड़ा हम समझने की कोशिश करते हैं। देखो जिस तरीके से जो इलेक्ट्रिसिटी के लिए आपको पता है कि जब भी हम एसी फ्रीज कूलर वगैरह लेते हैं तो उसमें स्टार रेटिंग हुई मेंशन हुई जाती है कि हाँ भाई ये 2 स्टार है, 3 स्टार है, 4 स्टार है, मतलब 5 स्टार है, इसका मतलब एनर्जी बहुत कम कंज्यूम करेगी, इको फ्रेंडली वगैरह वो फीचर्स उसमें होते हैं। तो उसी तरीके से हमारे देश में जो बिल्डिंग बनाई जा रही है उनकी भी डिजाइन ऐसी हो, उनको ऐसे बनाया जाए ताकि उसमें एनर्जी की कम जरूरत हो। जैसे कि भाई बिल्डिंग बना रहे हो तो उसमें विंडो इस हिसाब से लगाए जाए कि हमें दिन के अंदर भी उसमें लाइट वगैरह ऑन करने की जरूरत नहीं पड़े, मतलब हम जो सनलाइट है उसी का यूज कर सकें, या फिर उसके अंदर हवा का वेंटिलेशन भी इस तरीके से हो कि हमें फालतू का एक्स्ट्रा बर्डन है लाइट वगैरह का उन चीज़ों का इफेक्ट है वो ना पड़े। और इसी के लिए जो बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन वगैरह है इसके अंदर कुछ हमें प्रॉपर डिजाइन में चेंज करना, किस तरीके से फॉर्मेट वगैरह तैयार करना है, उन सब के लिए बेसिकली इको निवास संहिता है वो बनाई गई है। तो एक तरीके का फ्रेमवर्क है हम बात कह सकते हैं। जिस तरीके से एनर्जी रेटिंग दी जाती है उसी तरीके से यह एक फ्रेमवर्क है जो कि basically energy conservation building code of residential यहाँ पे बिल्डिंग है, या फिर हम बोलते हैं कि ECBCR। तो ये चीज़ हमें ध्यान में रखने की मिनिस्ट्री ऑफ पावर के द्वारा ये इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया है। और ये मिनिस्ट्री ऑफ पावर है उसने अभी 14 दिसंबर को basically national energy conservation day था, उसी मौके पे बेसिकली इको निवास संहिता को स्टार्ट है वो किया है, जो कि ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी है उसकी हेल्प से स्टार्ट है वो किया गया है।
अब हम बात करें कि इको निवास संहिता का मेन मोटो क्या है, तो इको निवास संहिता 2018 है, इसका मेन मोटो यही है कि हमारे देश में जो भी बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन बनाई जा रही है, घर हो, अपार्टमेंट हो या फिर टाउनशिप हो, उनको इस तरीके से डेवलप करना है ताकि एनर्जी की एफिशिएंसी या एनर्जी का यूज है वो कम हो सके, मतलब फालतू की एनर्जी वहाँ पे कंज्यूम ना हो। बिल्डिंग वगैरह को इस तरीके से कंस्ट्रक्ट करना है हमें कि जिसमें ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत ना हो सके। और उसी को फोकस करते हुए बेसिकली इन्वायरमेंट में प्रमोट करने के लिए, ताकि हमें ज़्यादा एनर्जी का जो लोड है हम पे ऊपर उसको हम मैनेज कर सकें, इसके लिए संहिता एक कोड है, वो एक तरह का फ्रेमवर्क है, वो बनाया गया है। तो ये बेसिकली यहाँ पे कंटेक्स्ट आया है। अब हम यहाँ पे देखते हैं एनर्जी कंजर्वेशन बिल्डिंग कोड, ये आखिर इसमें जो स्टार रेटिंग है ये कैसे काम करेगी। तो देखो ये अभी स्टार रेटिंग तरीके से बनाई गई है, ये बेसिकली क्या है, बिल्डिंग कोड है। मतलब एक उन्होंने फ्रेमवर्क तय कर दिया कि आप बिल्डिंग बना रहे हो तो इस साइज साइज की खिड़कियां होनी चाहिए, उनकी डायरेक्शन ही होनी चाहिए, रूम इतना बड़ा हो तो उसमें ये होने चाहिए फीचर्स, ताकि वहाँ पे वेंटिलेशन वगैरह भी प्रॉपर हो सके। क्योंकि आपने देखा होगा कि शहरों में भवन काफ़ी इस तरीके से बने होते हैं, ना तो उनमें वेंटिलेशन होता है, ना उनमें सनलाइट वगैरह होती है, बालकनी वगैरह। तो उन सब के लिए बेसिकली एक कोड, एक फ्रेमवर्क है वो स्टार्ट किया गया। तो इसमें होगा क्या, हमारे देश के जो डिफरेंट स्टेक होल्डर्स हैं, या फिर जो आर्किटेक्चर्स हैं, या फिर जो एक्सपर्ट्स हैं जो कि बिल्डिंग मटेरियल वगैरह प्रोड्यूस करते हैं, वो डेवलपर वगैरह हैं, सप्लायर हैं, वो सब मिलके बेसिकली डिजाइन बना रहे हैं ताकि उनको भी इसका बेनिफिट है वो मिल सके। और इसी के साथ ही बहुत बड़ी मात्रा में जो हमारे देश में क्लाइमेट चेंज हो रहा है ऑल ओवर वर्ल्ड में, उससे भी निपटने के लिए हमें काफ़ी हेल्थ तक बेनिफिट है वो मिलने वाला है। अब आप खुद देख सकते हो, अगर एनर्जी कम कंज्यूम होगी इसका मतलब क्या है कि पावर प्लांट को कम एनर्जी बनानी होगी। अगर पावर प्लांट कम एनर्जी बनाएंगे इसका मतलब उन्हें पोल्यूशन कम करना होगा। तो ऑब्वियसली कहीं ना कहीं हम हमारे क्लाइमेट को बचा ही तो रहे हैं, और यही गवर्नमेंट चाहती है। और यही बेसिकली आपको पता है कि गवर्नमेंट ने वादा किया था कि भाई हम 2030 तक हम एनर्जी को भी कंजर्व करेंगे और इन्वायरमेंट को भी हम प्रोटेक्ट है वो करेंगे। इसी के साथ ही जैसे मैंने आपको बताया कि रेजिडेंस जो कॉम्प्लेक्स वगैरह है, कंस्ट्रक्शन साइट्स वगैरह हैं, उन सब में बेसिकली इसका यूज है वो किया जाएगा इस फ्रेमवर्क का। देखो इससे थोड़ा डाटा भी दिया गया है, अगर इसको हमने सही ढंग से अप्लाई किया तो लगभग 125 बिलियन यूनिट पर ईयर इतनी हम बचा सकते हैं। मतलब 2030 तक हम हर साल 125 बिलियन लाइट की यूनिट है वो बचाएंगे। और इससे हम बात करें तो लगभग 100 मिलियन टन का कार्बन डाइऑक्साइड का जो एमिशन है वो हम कम कर सकते हैं। तो ये कुछ इसका डाटा है वो दिया गया, तो हमें थोड़ा पता होना चाहिए कि एनर्जी कंजर्वेशन बिल्डिंग कोड के बारे में। अब हम यहाँ पे देखते हैं bureau of energy efficiency BEE, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये बॉडी हो जाती है। देखो बेसिकली एक स्टेचुरी बॉडी है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंडर काम है वो करती है। 2002 में इसको बनाया है वो गया था। एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट है 2001, उसके तहत इसका निर्माण किया गया था 2002 में। इसका अहम क्या है, ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी का कोड ये है कि गवर्नमेंट के लिए, गवर्नमेंट जो भी स्कीम वगैरह चलाती है एनर्जी एफिशिएंसी के लिए, कंजर्वेशन के लिए, उनको इम्प्लीमेंट करना और उनको एक तरीके से उनको मॉनिटरिंग वगैरह करना, वो सारा काम ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी के द्वारा किया जाता है। जैसे कि गवर्नमेंट ने एक स्कीम चलाई थी स्ट्रीट लाइट योजना, LED street light योजना, तो वो भी इंप्लीमेंट है वो की गई थी ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी के द्वारा। क्योंकि गवर्नमेंट ने तो स्कीम अनाउंस कर दी, इसके बाद जो इंप्लीमेंट करने का काम है वो किया जाता है ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी के द्वारा।
इसके और ऑब्जेक्टिव की बात करें तो जिस ये है कुछ इस प्रकार है कि रिड्यूस एनर्जी इंटेंसिटी, मतलब एनर्जी की जो डिमांड है उसको कंट्रोल करना, मैनेज करना। इसके साथ ही एनर्जी की जो एमिशन हो रहा है, carbon emission, green house gas emission है, उनको कंट्रोल करना। ग्लोबल जो वार्मिंग हो रही है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, उनसे निपटने के लिए जो भी ग्रीन हाउस गैस हैं उनका एक तरीके से लिमिट है उन पर वो लगाना। इसी के साथ ही इसका अहम काम क्या है, ग्रीन हाउस गैस जो एमिशन है ना उसको कम करना है। देखो आपको पता है कि इंडिया की गवर्नमेंट ने UNFCCC जो कॉन्फ्रेंस हुई थी, United Nation Framework of Convention on Climate Change, उसमें बेसिकली कमिटमेंट ये वादा किया था कि भाई 2030 तक हम लगभग 33 से 35% तक जो ग्रीन हाउस गैस हैं इनका एमिशन कम करेंगे। तो अगर एमिशन कम करना है तो मतलब हमें कहीं ना कहीं जो भी एफिशिएंसी है उसको इंप्रूव करना होगा। तो इसीलिए गवर्नमेंट ने LED light वगैरह वितरण करने के काफ़ी सारे प्रोग्राम है वो चलाए थे और इस ये काम है वो ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी के द्वारा किए जा रहे हैं। ये थी आज की हमारी डिस्कशन। एक्चुअली कल की जो हमारी डिस्कशन थी जिसमें हम क्वेश्चन डिस्कस करते हैं वो नहीं हो पाई थी, तो उसको हम आज शाम को डिस्कस वो कर लेंगे, क्योंकि कल कुछ कारणों से मुझे बाहर जाना था तो कल की डिस्कशन बाकी रह गई थी वो, तो उसे आज हम कवर है वो कर लेंगे। अब हम आज के कुछ दो क्वेश्चन है वो देख लेते हैं जो कि हमारी पहले की डिस्कशन से रिलेटेड है। आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है नेट न्यूट्रलिटी के बारे में। क्वेश्चन ये है कि जो नेट न्यूट्रलिटी है इसके बारे में जो भी कंसल्टेशन पेपर है वो किस एजेंसी के द्वारा रिलीज किए जाते हैं। पहला ऑप्शन आपके सामने TRAI, Telecom Regulatory Authority of India, दूसरा है डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन, तीसरा है Ministry of Information and Broadcasting, चौथा है Ministry of Electronics and Information Technology. तो देखो इसके बारे में हमने रिसेंटली डिस्कस किया था, तो आपको बताना है कि जो नेट न्यूट्रलिटी के जो कंसल्टेशन पेपर हैं वो किसके द्वारा जारी किए जाते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है एजेंडा 2063, मतलब एजेंडा 2063 है वो किसके साथ है। यहाँ पे पहला ऑप्शन आपके साथ में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, दूसरा है अफ्रीकन यूनियन, तीसरा है वर्ल्ड फेयर ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, चौथा है नन ऑफ the above. तो आप बताइए कि एजेंडा 2063 किससे रिलेटेड है। दोनों ही क्वेश्चन काफ़ी अच्छे हैं, आपको कमेंट बॉक्स में दोनों के आंसरों को प्रोवाइड करवाना है। और प्लीज़ और प्लीज़ गाइज आप आंसर वो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं ताकि बाकी लोगों को पता चले और मुझे भी पता चले कि हाँ भाई मोटिवेशन की वजह से और आगे और अच्छे वीडियो हैं वो बनाए जाएंगे। तो फिलहाल की डिस्कशन में इतना ही है। तो thank you very much for discussion.